दोस्तों finally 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 most awaited result release कर दिया है DSSSB ने पोस्ट को 92 two by twenty TGT librarian post के लिए। और यहाँ पर बेसिक इन्फॉर्मेशन टोटल पोस्ट जो थी वो 197 थी, कैटेगरी वाइज डिवीजन का कुछ ये है। और इस एग्जामिनेशन में बात करें तो करीब चार हज़ार दो सौ सड़सठ कैंडिडेट अपीयर हुए थे, जिनमें से 431 कैंडिडेट्स को प्रोविजनली शॉर्टलिस्ट किया गया है। ये सभी कैंडिडेट्स अपने मार्क्स O A R S module पर रिजल्ट सेक्शन में चेक कर सकते हैं अपने। अगर अभी किसी के बाई चांस अपडेट ना हुए हों तो कल सुबह 11 बजे के आसपास तक सभी का रिजल्ट आपको दिखाई दे जाएगा, तो देख लेना, पैनिक मत करना कि हमारा रिजल्ट क्यों नहीं शो कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये रही है ई डोजियर फाइल करने की कट ऑफ, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बहुत बेहतरीन कट ऑफ मैं कहूँगा इसको। ओके, और यहाँ पर आपका एक बताऊँ, क्योंकि टीजीटी पोस्ट थी तो ये आप पढ़ लेना ये वाला पॉइंट, सेवन्थ पॉइंट, ठीक है। इसमें यूआर के लिए 40%, ओबीसी के लिए 35% और S C S T physical handicap के लिए 30% का क्राइटेरिया Part 1 में रखा गया है। ई डोजियर फाइल करने की जो डेट है वो आपकी second of June to sixteenth of June यहाँ पर दी गई है, ठीक है जी। बाकी जो भी डिटेल्स डिस्कशन रहेगा इसके लिए मैं करूँगा लाइव सेशन में। नेक्स्ट नोटिस की तरफ एक बार मूव करते हैं। तो ये है आपके सामने सेकंड रिजल्ट नोटिस, जिसमें आप देख सकते हैं TGT special education teacher post को 93 बाई 20 के लिए ये फाइनल रिजल्ट नोटिस है। और कल की डेट में special education प्राइमरी के लिए जो चीज़ें आई थी वो आपने देखी ली थी, जिसमें first recall and second recall था। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बेसिक डिटेल्स यहाँ फर्स्ट में, और बाद में मैं बात करूँ, चलो ये चीज़ें तो आप पढ़ ही लेते हैं। ये यहाँ पर सिलेक्शंस जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, फाइनली सिलेक्टेड कैंडिडेट्स, उनके रोल नंबर्स हैं। और जो कट ऑफ रही है आपकी सिलेक्शन की, अगर मैं कट ऑफ की बात करूँ तो ये रही है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहाँ पर। और वेटिंग पैनल की लिस्ट भी अब ये बहुत अच्छा काम कर रहा है डिपार्टमेंट की, वेटिंग पैनल की लिस्ट भी साथ साथ दे देता है और उसकी कट ऑफ भी दे देते हैं। तो एक बार कट ऑफ देख लेते हैं इनकी भी क्या है, कुछ इस तरीके की कट ऑफ यहाँ पर दी गई है। जिस कैटेगरी में कैंडिडेट्स नहीं है वेटिंग में, उनके लिए यहाँ पर no candidate available already department ने डाल दिया है। ठीक रही बात, अब मैं नेक्स्ट नोटिस की तरफ मूव करता हूँ क्योंकि लाइव सेशन में डिटेल डिस्कशन करूँगा एक बार। ये आपका special education वाली ही पोस्ट का रिजेक्शन नोटिस है और मैं हमेशा कहता हूँ कि रिजेक्शन नोटिस देखना बहुत ज़रूरी होता है, बशर्ते आप भले ही चीज़ें सिलेक्शन वाली देखें या ना देखें, लेकिन जिनका आने वाला है आगे ई डोजियर्स वगैरह एंड जिनको डॉक्यूमेंट्स फिलअप करने हैं, वो रिजेक्शन नोटिस को ज़रूर ध्यान से देखा कीजिए ताकि आपको चीज़ें क्लियर हों, है ना। तो ये भी मैं Telegram चैनल पर शेयर कर दूंगा, आप देखिएगा। यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वगैरह की जो भी गड़बड़ी होती है यहाँ से सीखने को बहुत कुछ मिलता है। ओके, और इस हफ्ते के 5 नोटिस काउंट कर लेना। <laughs> ठीक है जी, चलिए मिलता हूँ लाइव सेशन में, तब तक के लिए ख्याल रखिए, खुश रहिए, बाय बाय, टेक केयर।